पिछली क्लास में हमने इजेमार और वजवर के उपर टोटल डिसकस कर लिया है आग जिन्होंने वो वीडियो को नहीं देखें प्लीज डिस्क्रेप्शन में लिंक दिया गया है और आई बटन में जाकर क्या आप देख सकते हैं तो Cell B और Will Be सबसे पहले जानने वाले के बहुती असान ढंग से बहुती परफ़ेक्ट यूज हम लोग बताने वाले हैं Actually, sell-be or will-be में कभी आप फसेंगे ही नहीं, बहुत सारे ऐसे इस्टुटेंट होते हैं, sell-be or will-be हमेशा हम लोग confused रहा जाता है, sell-be or will-be कहां पर परियोग करें, बहुत जगह पर sell-be or will-be का परियोग होते हैं, तो देखिए मैं आपको definitely यहाँ पर जो मैं बता रहा हूं, sell-be और will be का परियोग करते हैं जिसमें कोई भी main verb का परियोग नहीं करेंगे यानि कि कोई action का परियोग नहीं करेंगे जैसे for action का मतलब क्या होता है कि आना जाना खाना पेना सोना बैठना etc whatever जितनी भी सारे हम लोग सुबह से साम तक काम करते हैं यह हमारा total action का हलात है यानि कि go come eat है न कुछ भी कोई action करते हैं कोई भी काम करते हैं उनको बलते हैं action तो without action without maneuver आज हम लोग जानने वाल हैं सबसे पहले हम लोग जान लिए कि selby और will be actually कहां पर परियोग करेंगे यह थोड़ा आप देख लीजिए display पर हम मैं दे रहा हूं आपके mobile के screen आई वी यू दे के साथ selby का परियोग करना है और he see it any नाम के साथ will be का परियोग करना है ठीक है यहां तक clear है अब देखिए sir selby will be तो समझ में आ गया कौन सा actually subject के साथ selby or will be का परियोग करेंगे हम लोग यह समझ में आगे इसमें कैसा sentences बनेंगे देखिए मैं बता रहूं भीया ठीक है अब देखिए हम लोग जब sentence बनाएंगे भीया एक दम clear करेंगे आपको ठीक है बहुत ही आशानवास में हम लोग बताएंगे यह समझ में आएगा यानि कि जैसे हम लोग नहीं बोलते हैं भीया मैं खूश रहूंगा क्या रहेंगे आप खूश रहेंगे रहना चाहते हैं मैं खूश रहूंगा यानि कि I will be happy I will be happy तो जैसे for example मैं जाता हूं मिया मैं एक डॉक्टर बनूंगा मैं क्या बनूंगा देखिए यहां पर sentence से आपको माइंड में रखनी है यहां पर translate हम नहीं कर रहे हैं हम आपको situation दे रहे है situation को पकड़ना है हमने यह कहा कि हम लोग future time में कुछ होना चाहते हैं कुछ बनना चाहते हैं ठीक subject plus cell V या will be plus object complaints without action बना रहे हैं simple sentences बना रहे हैं याद रेखिएगा मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा अगर आपको ज़्यादा परिशानी हो रही है तो वीडियो को बहुत सांती पुरुवक देखिए आपको 100% I guarantee you आपको समझ में आ जाएगी मुझे इतना विश्वास सवलीब है अपने आपके उपर और आपके उपर जिया तभी मैं इतनी किलियर ढंक से मैं बताना चाह रहा हूं और बता रहा हूं ठीक है चली यह जो structure है इससी structure के मादेम से हमारी total sentences बनेंगे for example चली हम sentence लेते हैं मैं खूश रहूंगा मैं यह sentence हमारा क्या का रहा है भाया म मैं खूश रहूंगा यानि कि आप सोच पा रहे हैं क्या मैं खूश रहूंगा क्या भी मैं खूश रहूंगा नहीं न हम लोग भाया ठीक है मैं खूश रहूंगा उस चीज में आने वाले time में खूश रहेंगे तो I will be happy जिसे हम लोग करते हैं मैं doctor बनूँगा क्या a doctor जब हम लोग doctor बन जाएंगे तो काफी समय तक doctor बने हुए रहेंगे इनकी period ही बहुत दूर तक चलता है ठीक है जब आप doctor बन जाते हैं तो इनकी period काफी दिन तक चलता है 30 साल 20 साल तक उस पद प्याप पर रहते हैं तो I will be a doctor जैसे कोई कहते हैं मैं मतलब फोजी बनूँगा या फोजी रहूँगा या फोजी हूँगा तो I will be a फोजी या खूस रहेगी she will be happy और he will be happy अच्छा यहाँ पर आप confused हो रहे हैं कि sell be और will be का पर्योग सर कहाँ पर करें चलिए बहुत ही आशान कर देते हैं clear cut करते हैं टोटल सब्जेक्ट के साथ आपको will be का पर्योग करनी है भूल जाईए आप sell be भूल जाईए कि sell be कुछ नाम का भी होता है भूल जाईए क्योंकि we are right now learning in English language ओके we are learning in English language हम लोग अंग्रिजी सीख रहे हैं बोलना चाहते हैं speaking कर रहे हैं इसलिए आप इस सब चीज भूल जाईए sell be को हटाईए सिर्फ will be का आपको पर्योग करनी है यानिकि जितनी भी सारे सब्जेक्ट हैं टोटल सब्जेक्ट के साथ आपको will be का ही पर्योग करनी है helping work ठीक है ओके आगे बढ़े चलिए हम लोग कहते हैं मैं किसान बनूँगा क्या बनेंगे हम लोग किसान बनेंगे मैं किसान बनूँगा I will be a farmer I will be a farmer मैं एक लड़का बनूँगा देखिए ना बहुत सारे क्या होते हैं मतलब जेंडर को चेंज करवा लेते हैं करवाते हैं बहुत सारे ऐसी लड़का होते हैं बहुत सारे ऐसे लड़कियां होते हैं जो अपने जेंडर को चेंज करवा लेते हैं तो वह बोल सकते हैं I will be a girl या I will be a boy मैं एक लड़का बनूंगा मैं एक लड़की वेरी गुड I hope you are enjoying this classes मैंने देखिए बहुत ही किलियर बताया हूं बहुत किलियर कट बताया हूं अगर आप समझ नहीं हैं अब आपको विडियो को दुआरा किजिए और देखिए मैं सजेस्ट कर रहा हूं आप दुआरा विडियो को स्टार्ट किजिए और आगे तक बढ़ीए ताकर कि आप फिरी वीडियो देख रहे हैं डिजन्टमेट अगर आपने पे किया है तो दोनों का महत्व आपको रखते हुए चलनी है क्योंकि यह जो वीडियो में आपको प्रवाइट कर रहा हूं और यह दे रहा हूं बहुत ही इसमें खर्चे आते हैं काफी टाइम लगते हैं लग कि एसे आप छोढ़ दिजिएगा ठीक है ओके आगे बढ़ते हैं आगे वरे हैं सल्वी गोँएड या सेलाई गोँएड कि हम आगे बढ़े हैं आप चलते हैं थोड़ा नेस्ट के ओर थोड़े बड़े-बड़े सेंटेंस बनाते हैं और इसमें देखते हैं कि कैसा हम की या बोलते हैं तो भुच्ब का बोलते हैं एक क्रिकेटर अने वाले टाईम में आने वाली फिचर ते मैं क्रिकेटर बनृट के इस से जब मैंने पूचा रभी यहा यह वांट विक्वनेंगे या एन आर्टिस्ट बलेंगे, मैं एक कलाकार बनूंगा वोट या वान तो बीकम इनियर फिचर, या एक डॉक्टर बनना चाहती है अभी डॉक्टर है नहीं, ये भी अभी एक मतलब किर्केटर है नहीं, प्लेयर है नहीं, ये भी कुछ नहीं है बट आने वाले टाइम में एक किर्केटर बनेगा, डॉक्टर बनेगा, या प्लेयर बनेगा, या सिंगर बनेगा I hope, understand, it is clear, तो अगर ये डॉक्टर बनेगा, he will be a doctor, she will be a student, या एक student बनेगी I will be a best teacher, I will become a best teacher, मैं बहुत ही best teacher बनना चाहता हूँ हमारा भी तो live है कुछ, हम भी चाहते हैं अपने future में एक बहुत ही perfect teacher बनना चाहते हैं जो कि कोई भी बच्चे हमारी पढ़ाय हुए चीज़ों में confusion ना रहे, doubt ना रहा जाए उनको बहुत ही आशान भाषा में हम सिखाना चाहते हैं, बनना चाहते हैं वेसी creative teacher बनना चाहते हैं आप भी कुछ ने कुछ बनना चाहते होंगे, होना चाहते होंगे, रहेंगे, future में fix है, रहेंगे अगर आप छोटे बच्चे हैं, तो बड़े तो होंगे, एक दिन fix है very good, I hope you are enjoying these classes, you are understand what I am speaking right now and what I taught you और जो भी student हमारा new आये हुए हैं, और उसी लग रहा है कि sir, मुझसे sentences ये बन नहीं पा रहा है हमें समझ में नहीं आ रही है, तो I suggest you please go for on first video, आपको first video में जानी है और वहां से first video day 1, day 2, 3, 4, 5, 6, एसे videos को आपको देखनी है, तब आप अच्छी तरसे हमारे साथ साथ बोल पाएंगे और बना पाएंगे, ठीक है, तो अभी तक जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किये, तो प्लीज यूट्यूब चैनल को आप सस्क्राइब कर लीजिएगा, नीचे लाल बटन दिया गया है, और एक प्याराशा कॉमेंट कर दीजिएगा, और लाइ अब देखिए, यहाँ पे हमने क्या डिसकस किया, कि अपने लाइफ में, अपने फिशर आने वाले टाइम में, हम लोग कुछ मतलब होना चाहते थे, हम लोग कुछ बनना चाहते थे, है ना, यानि कि हम लोग बोलते हैं, बईया, मैं एक चात्र बनूँगा, क्या बनूँगा, मैं होश्यार बनूँगा, मैं लड़की बनूँगा, मैं एक लड़का बनूँगा, मैं डॉक्टर बनूँगा, मैं इंजिनियर बनूँगा, मैं फोजी बनूँगा, मैं परधान मंतरी बनूँगा, मैं चीप मिनिस्टर बनूँगा, मैं प्राइम मिनिस्टर ब A Prime Minister, है ना, He wants to become a Prime Minister, तो यह कहेंगे सेर मैं पर्धान मंतरी बनूँगा, क्या करूगा, क्या करें गया यह, यह एक पर्धान मंतरी बनेगा, He will be a Prime Minister, यह एक Chief Minister बनेगा, हमनों बोल दो, अभी तो बना हुआ नहीं है, यह अभी से इनके माइंड में थोट चल रहा है, मैं एक प्राइब मिनिस्टर बनूँगा, चिम मिनिस्टर बनूँगा, है ना, टीशेर बनूँगा, अध्यापग बनेगे, डॉक्टर बनेगे, फोजी बनेगे, किशान बनेगे, एसे हम लोग लेकर के चलते है माइंड में, अगर आपको कोई भी चीज समझ में नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब है, आपने उसे ढंक से सुना नहीं, ढंक से पढ़ा नहीं, ढंक से देखा नहीं, ठीक है ना, तो आपको बारिक से चीज देखनी है, समझनी और पढ़नी है, यहां तक आपको समझ में आगी ही न, हम वीडियोज को आगे बढ़ा रहे हैं, ऐसे सिखेंगे और ऐसे बोलने वाले हैं Because you know that speaking comes by speaking और बोलना जरूरी है बोलना जरूरी है It's a must और बोलने से ही बोलना आता है Speaking comes by speaking अगर नहीं बोलोगे तो सब बरबाद हो जगा If you don't speak Then all in when और हमने एक और बात कही थी कि जल्दिवाजी मत करो Don't make hist अगर जल्दिवाजी करते हो If you hist make अगर आप जल्दिवाजी करते हो If you hist make Then all in when जल्दिवाजी करने का काम हमेशा सेतान का होता है Hist make waste That's why we should not hist make ठीक है जल्दिवाजी हमें नहीं करनी चाहिए Because you know that everything Okay चलिए अब एशी questions यहाँ पे हो गया आप जितना इनके उपर आप बता सकते हैं जितने ज़्यादा आप बोल सकते हैं बोलिए प्रैक्टिस करिए घर में जितने बार आप बोलना चाहते हैं उतने बार बोलिए Because you know that बोलने से बोलना Speaking comes by speaking दोड़ने से ही दोड़ना आता है Running comes by running और सुनने से ही सुनना आता है Hearing comes by hearing और कोई भी चीज पढ़ने से ही पढ़ना आता है Studying comes by studying या बूक रीडिंग करने से ही रीडिंग करना आता है Reading comes by reading और रीडिंग करना हमारे लिए It's a must जिस तरह रीडिंग करना It's a must है उसे तरह बोलना It's a must It's mandatory है बोलना तो It's a mandatory बोलना तो बहुत जरूरी है ठीक है और बोलने के लिए हमें क्या करना चाहिए सिर्फ तो मूह तो चलाना है ध्यान से Be careful से आप सुनिए और बातों के repeat करिए It's a piece of cake It's a piece of cake कोई भी चीज यहां पे आप लिख लिजेगा It's a piece of cake यानि कि कोई भी चीज हमारे लिए आशान होना It's a piece of cake यानि कि हम लोग बोलता है यह मेरे लिए तो बहुत आशान है हमारे लिए तो यह चुटकियों का खेला है It's a piece of cake I can do it everything I can do it everything मैं मैं तो यह कर सकता हूँ सब कुछ कर सकत है यह तो मेरे लिए आसान है है ना It's a piece of cake यह हमारे लिए बहुत यह असान है है यह हमारे लिए आसान है करना आशान है It's a piece of cake केक यान दूसरे वे । औमें आप Κरकलते है जासे नहीं आपकोई प्रोवाइट कर रहा हूँ एक एक चीज नॉटीड करते रहे स्ली करते हैं तरफ एक चीज नॉटीड डाउन करते हूँ चलिए ठीक है और ये तो पक्का है कि जितने भी सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूँ जितने भी सारे मैं sentences बता रहा हूँ और जो आपको लगता है कि ये बहुत importance है ये हमें याद रखनी चाहिए ये सर जो अभी बोल रहे हैं ये बार-बार repeat होने वाले sentence है प्लीज प्लीज आई रिक्वेस्ट यू आई इंसिस्ट यू नोटे डाउन कर लीजिएगा ठीक है मतलब मेक इट पॉइंट कर लीजिएगा दिमाग में घुशा लीजिए पल्ले बान लीजिए इनकी जितनी भी सारे सर चीजें कही है न यह टोटल आपको माइंड में बिठा ले नहीं है इसे हमारे वीडियोज देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जो भी student new है और वो हमारे साथ साथ नहीं बोल पा रहे हैं तो वीडियोज को serial by serial नहीं देखे होंगे या day by day वीडियोज हमारा नहीं देखे होंगे तो हम सेजेस्ट करते हैं वीडियोज को day by day देखिए तभी आप अच्छी तरह से बोल पाएंगे बहुत धन्यवाद मिलते हैं इसे नेस्ट वीडियो में